हेलो बच्चों, आज मैं आप लोगों को स्टैंडर्ड फाइव का हिंदी पढ़ाने जा रही हूँ। मैंने आप लोगों को इसके पहले पहला पाठ पथ की पहचान, ये कविता है, पढ़ाया था। उस कविता को पढ़ के मैंने आप लोगों को उसका अर्थ बतलाया था। अब हम उससे आगे बढ़ते हैं। बच्चों, ये कविता आप जानते हैं, हरिवंश, डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन द्वारा रचित है। वो यहाँ हमें यह कहते हैं, यह बुरा है या कि अच्छा, व्यर्थ दिन इस पर बिताना। हम जिस रास्ते पर बढ़ रहे हैं, हम सोचते हैं ये अच्छा है या बुरा, हम पढ़ें या नहीं पढ़ें, बेवजह, व्यर्थ मतलब बेकार का हमें इस पर समय बर्बाद नहीं करना चाहिए। जब असंभव छोड़ यह पर दूसरे पर पग बढ़ाना। जब हमें लगता है कि हम इस रास्ते पर चलना हमारे लिए असंभव है, जो संभव नहीं है कभी, असंभव का मतलब ये होता है जो कभी संभव नहीं हो, तो हम उसको, उस रास्ते को छोड़कर किसी दूसरे रास्ते पर बढ़ेंगे। लेकिन जिस रास्ते पर भी हम बढ़ेंगे, हमारे अंदर हिम्मत होना चाहिए, तभी हम अपने लक्ष्य की प्राप्ति कर सकते हैं। तू इसे अच्छा समझ, यात्रा सरल इससे बनेगी, सोच मत केवल तुझे ही, यह परा मन में बिठाना। हम जब ये समझेंगे कि ये हमारे रास्ते जो है वो हमारे लिए सही है, सरल है, आसान है, तो ही हम उस पथ पर आगे बढ़ सकते हैं, हमारी यात्रा सरल भी बनेगी। और अगर हम पहले ही अपने मन में यह संदेह कर लें, ये बैठा लें कि नहीं ये रास्ता से जाएंगे पता नहीं क्या होगा, तो बच्चों हमें सफलता कभी नहीं मिलेगी। सोच मत केवल तुझे, ये ऐसी बात केवल तुझे ही अपन मन में नहीं बिठाना है कि तुम्हें हौसले के साथ, हिम्मत के साथ आगे बढ़ना है। जितने भी महापुरुष जो अपने लक्ष्य की प्राप्ति किए हैं, सफलता प्राप्त किए हैं, वो हिम्मत और हौसलों से आगे बढ़े हैं। हर सफल पंथी यही विश्वास ले इस पर बढ़ा है, तू इसी पर आज अपने चित्त का अवधान कर ले। यहाँ पर कवि हमसे यह कह रहे हैं कि जो भी महापुरुष सफल हुए हैं वो अपने मन में एक विश्वास लिए हैं, विश्वास लेकर आगे बढ़े हैं कि हम इस रास्ते से जाएंगे और चाहे जितनी भी कठिनाई आए हम उसे पार करेंगे, हम नहीं घबराएंगे, हम परेशान नहीं होंगे। और वो अपने मन में ये ठान लिए हैं। अवधान मतलब ध्यान होता है, चित्त मतलब मन होता है। हम अपने मन में ये ध्यान कर लें कि हमें आगे बढ़ना है और तो भी हम अपने लक्ष्य की प्राप्ति कर सकते हैं, अपनी मंजिल की तरफ कदम बढ़ा सकते हैं और हमें सफलता मिल सकती है। तो बच्चों आज तक के लिए इतना ही, और फिर आगे का कविता मैं पढ़ूंगी और समझाऊंगी दूसरे दिन। तब तक के लिए बाय।